दोस्तों, आज आप सबके लिए एक ऐसी लोन एप्लीकेशन लेकर आया हूं, अगर आप उसके बारे में जान जाओगे तो आप सोचोगे वाह यार, अब तक अमर भाई आप कहां पे थे। क्योंकि अगर आप एक सेविंग अकाउंट ओपन करवाते हो, आपको पता है दो सात पाँच छह परसेंट तक का रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता होगा, एक एफडी करवाते होगे सात से आठ परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता होगा। लेकिन यहाँ का रेट ऑफ इंटरेस्ट सुनकर ना आप खुशी से पागल हो जाओगे यार कि हमें ये लोन कितनी जल्दी ले लेना चाहिए। चलो मैं सबसे पहले आपको इस एप्लीकेशन के बारे में बात बताऊंगा। सबसे पहले आपको मैं यहाँ पर रेट ऑफ इंटरेस्ट के बारे में बताऊंगा, जो कि हम यहाँ पे स्क्रॉल कर देते हैं और यहाँ पर आ जाते हैं। यहाँ आने के बाद रेट ऑफ इंटरेस्ट कहाँ गया हमारा, यहाँ पर है। छत्तीस परसेंट से लेकर के एक सौ बयासी परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको नहीं मिलेगा, बल्कि आपको देना पड़ेगा। ये इतनी अच्छी एप्लीकेशन है, काफी लोगों ने कमेंट किया कि अमर भाई इस पे जरूर वीडियो बनाओ, ये बहुत अच्छी एप्लीकेशन है। मैं उनके लिए स्पेशली वीडियो बना रहा हूँ, शायद आपके काम में ना आए, लेकिन देख जरूर लेना ताकि पता चल सके कि कौन सी एप्लीकेशन है, क्या खासियत है, कैसे अप्लाई करना है, लेते समय हमें क्या क्या बातों का ध्यान रखना चाहिए ताकि आप ऐसी कोई भी गलती ना करो। तो सबसे पहली बात इस एप्लीकेशन की डाउनलोड की बात करें तो भैया आप देख सकते हैं पाँच लाख से प्लस इस एप्लीकेशन का डाउनलोड है। इसके अगर हम बात करें एप्लीकेशन के नाम के बारे में तो salary now advance salary loan है। और यहाँ पर रेटिंग की बात करें टू पॉइंट नाइन की रेटिंग ना के बराबर है, समझ लो साला कुछ भी नहीं है। लेकिन यहाँ पर अबाउट वाले सेक्शन में जाएंगे तो यहाँ पे इन्होंने बता रखा है कि दो हज़ार रुपये से लेकर के एक लाख रुपए तक का लोन देंगे। प्रोसेसिंग फीस हम यहाँ पे डेढ़ सौ रुपये से लेकर के पाँच हज़ार रुपये तक का लेंगे। और यहाँ पर अगर हम रेट ऑफ इंटरेस्ट के बारे में बात करें, जो कि मैंने आपको ऑलरेडी पहले ही बता दिया, छत्तीस परसेंट से लेकर के एक सौ बयासी परसेंट का रेट ऑफ इंटरेस्ट आपके ऊपर लग सकता है। तो दोस्तों फिलहाल चलते हैं इसमें एक बार अप्लाई करके देखते हैं कि इन्होंने क्या-क्या प्रोसेस बना रखा है, क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स मांगते हैं। फिर यहाँ पर आकर मैं आपको ये भी बता दूंगा कि आप कितने का लोन लेते हो और कितना महंगा पड़ता है, कितना रेट ऑफ इंटरेस्ट आपको पे करना पड़ेगा। ऐसी ऐसी एप्लीकेशन पता नहीं कौन कौन लोग बना भी देते हैं। सो दोस्तों ये एप्लीकेशन आपको प्ले स्टोर मिल जाएगी, वहां से जाकर के आप उसको डाउनलोड कर लेंगे और जस्ट इसको ओपन पे क्लिक कर देंगे। यहाँ ओपन पे क्लिक करने के बाद आपसे कुछ परमिशन मांगी जाएगी जिसको आपको एग्री करना पड़ेगा और आपको यहाँ पे काफ़ी सारी परमिशन जैसे लोकेशन होगी, कैमरा होगी, माइक्रोफोन होगी, इन सब की परमिशन देनी पड़ेगी। इसके जस्ट बाद आपको अपना मोबाइल नंबर इंटर करना है, गेट ओटीपी पे इंटर कर देना है। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को डालकर वेरीफाई पे क्लिक कर देंगे। इसके जस्ट बाद देखेंगे आपको अपने PAN card का नंबर डाल देना है और आपके PAN card पे जो भी नाम दिया गया है उस नाम को एंटर कर देंगे। उसके बाद आपका मोबाइल नंबर यहाँ पे शो कर दिया जाएगा। इसके नीचे आपको अपनी ईमेल आईडी को डाल लेना है, जो भी आपके PAN card में डेट ऑफ बर्थ दिया गया उसको एंटर कर लेंगे, अपना करंट एड्रेस एंटर कर देंगे। इसके जस्ट बाद जैसे नीचे की तरफ आएंगे आपको एम्प्लॉयमेंट टाइप सेलेक्ट करना है कि आप यहाँ पे सैलरी पर्सन या सेल्फ एम्प्लॉयर हैं। इसके जस्ट बाद रजिस्टर्ड पे क्लिक कर देना है। तो देखेंगे इस तरीके से आपका रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल इस एप्लीकेशन पे हो जाता है। इसके बाद आपको यहाँ पे अपने Aadhar card का नंबर डाल देना है और कंफर्म पे क्लिक कर देंगे। आपके Aadhar card से जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर होगा उस पर एक ओटीपी आएगा, उस ओटीपी को यहाँ पर डालकर कंफर्म पे क्लिक कर देंगे।
इसके जस्ट बाद देखेंगे यहाँ पर आपसे बताया जाता है कि भैया आप जो लोन लेने वाले हो वो नया लोन है, उसको ले सकते हो, अप्लाई कर पाओगे। कैलकुलेटर करके देखना चाहते हो तो वो कर सकते हो, अपनी प्रोफाइल को चेक करना चाहो तो अपनी प्रोफाइल को चेक कर सकते हो। फिलहाल एक नया लोन ही अप्लाई कर रहे हैं, सिंपल से अप्लाई नाउ पे क्लिक कर देंगे। यहाँ पर हमें बताया जा रहा है कि सैलरी के बेसिस पे सारा लोन दिया जाएगा और इन्होंने कैटेगरी डिफाइन कर रखी भैया एक लाख का, तीन लाख का, चार लाख का, कितने का लोन चाहिएगा। मान लेते हैं कि अभी एक लाख रुपए का लोन लेना है तो सिंपल से इस पर क्लिक कर देंगे। हमने एक लाख रुपए सेलेक्ट कर लिया है। यहाँ पर एपीआर बताया जा रहा है तीन सौ तिरसठ परसेंट टोटल इंटरेस्ट लगता है। मान लीजिए अगर आपने एक लाख रुपए का लोन ले लिया तो इसमें तीस हज़ार रुपये का इंटरेस्ट इंटरेस्ट लगेगा। टोटल रीपेमेंट करेंगे एक लाख तीस हज़ार रुपया। लोन अमाउंट होगा यहाँ पर एक लाख रुपया और जो ट्यूनर टाइम मिलेगा वो मात्र दो महीने का मिलेगा और जो आपकी ई आएगी वो पैंसठ पैंसठ हज़ार रुपया आएगी। इस हिसाब से अगर हम देखते हैं तो गलत नहीं है कि भाई एक लाख रुपए का लोन आपको अगर दिया जा रहा है तो तीस हज़ार फालतू लिया, लेकिन एक्चुअल में ये रियलिटी बिल्कुल भी नहीं है। जब इसको अप्लाई करोगे तो यहाँ पर सिनेरियो आपको कुछ और ही देखने को मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर आपसे प्रोसेसिंग फीस भी ली जाएगी, जीएसटी भी ली जाएगी, उसके बाद रेट ऑफ इंटरेस्ट भी आपके ऊपर लगेगा। वो कैसे होगा मैं आगे आपको वो भी एक्सप्लेन करूंगा, टेंशन मत लो। फिलहाल सिर्फ आपको यहाँ पे देखना है, ठीक है। चलिए ऐसा करते हैं, हम सिर्फ दो हज़ार रुपये का एक लोन अप्लाई करते हैं ताकि हमें अप्लाई करने का पूरा प्रोसेस पता चल जाए। इसके बाद हम देख लेते हैं क्या हमें करना चाहिए। तो हमने यहाँ पे दो हज़ार रुपये सेलेक्ट कर लिया है, तो हमें बता दिया गया भैया दो हज़ार रुपये का आपको लोन मिलेगा, दो महीने का आपको यानी साठ दिन का टाइम मिल जाएगा और आपको यहाँ पे जो टोटल पे करेंगे वो करीब यहाँ पे छब्बीस सौ रुपये करेंगे, यानी कि तेरह तेरह सौ रुपये आपको दो बार में ई के रूप में पे करना है। ये सारा कुछ देखने के बाद प्रोसेस पे क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आपके कई सारे स्टेप खुल जाएंगे। सबसे पहले स्टेप में आपको अपनी सेल्फी को यहाँ पे अपलोड कर देना है, दूसरे में आ जाएगा आपका पर्सनल डिटेल। और दोस्तों जैसा कि पर्सनल डिटेल हमने ऑलरेडी पहले अपना नाम हम सब कुछ फिलअप कर चुके हैं। इसके बाद आ जाएगा तीसरा स्टेप जो कि होता है प्रोफेशनल डिटेल, इस पर आपको सिंपल सा क्लिक कर देना है। यहाँ आने के बाद दोस्तों आपको अपने कंपनी का नाम एंटर कर देना है। डेजिग्नेशन में आप उस कंपनी में किस पोस्ट पे काम करते हो आप उसको एंटर कर देंगे। कंपनी का ईमेल आईडी एंटर कर देंगे जो कि सबसे मुश्किल काम होता है। इसके बाद अपने कंपनी का कंप्लीट एड्रेस आपको एंटर कर देना है। इसके जस्ट बाद देखेंगे कि आपसे पूछा जाता है कि जो आपकी सैलरी है वो किस तरीके से आपको मिलती है, ट्रांसफर की जाती है, चेक से मिलती है, कैश से मिलती है, इसको आप सेलेक्ट कर लेंगे। अब यहाँ पे सबसे बड़ा पंगा ये है, अगर आपने कैश सेलेक्ट कर लिया तो ये लोन आपको नहीं मिलने वाला है। 99% चांस तो बिल्कुल नहीं है, क्योंकि जब आपने कैश सेलेक्ट कर लिया वेरीफाई करना मुश्किल हो जाता है कि आपका जो सैलरी है वो चार हज़ार रुपये या चालीस हज़ार रुपये है। तो इसलिए अगर बैंक ट्रांसफ़र वगैरह है तब तो आपको इजीली लोन मिल जाता है। तो मुझे लगता है जब बैंक ट्रांसफ़र ही होता है हमारे बैंक अकाउंट में, जब सैलरी आती है, तो ऐसी टुच्ची मुच्ची एप्लीकेशन लोन क्यों लोगे आप, जहाँ पे इतना ज़्यादा लंबा इंटरेस्ट आपको पे करना पड़ जाए। फिलहाल मैं यहाँ पे प्रोसेस बता देता हूँ, आगे मैं आपको सारी चीज़ें समझा दूंगा, ठीक है। चलो हमने यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया। इसके जस्ट बाद देखेंगे कि आपको नीचे एक चीज़ और मिल जाता है कि आप भैया अपनी एजुकेशन सेलेक्ट करो। एजुकेशन सेलेक्ट करने के बाद जस्ट कंटिन्यू पे आप क्लिक कर देंगे। इसके जस्ट बाद आपका आ जाता है यहाँ पर देखेंगे रेसिडेंटल एड्रेस, सिंपल सा इस पर क्लिक करेंगे तो जो आपका करंट टाइम का एड्रेस है आप उसको एंटर कर लेंगे। नीचे परमानेंट एड्रेस दिखाया जा रहा है, अगर आपको करंट एड्रेस परमानेंट एड्रेस अलग अलग है तो आप दोनों को अलग अलग एंटर कर सकते हो। अगर सेम है तो यहाँ पर सिर्फ बॉक्स पे क्लिक कर देना है, जस्ट कंटिन्यू पे आप क्लिक कर देंगे। अब इसके बाद आता है सबसे जरूरी इंपॉर्टेंट चीज जो कि होता है बैंकिंग इन्फॉर्मेशन, जिसमें आपको अपने इस लोन को रिसीव करना है। बैंक का नाम इंटर कर देंगे, एफएससी कोड इंटर कर देंगे, ब्रांच एड्रेस डाल देंगे, अकाउंट नंबर डाल देंगे, दोबारा से अकाउंट नंबर कंफर्म कर देंगे, कंटिन्यू पे क्लिक कर देंगे। तो इस तरीके से आपका बैंक अकाउंट यहाँ पर वेरीफाई कर लिया जाएगा एक रुपये डिपॉजिट करके, ठीक है। तो ओवरऑल देखा आपने कि इस तरीके से आपका लोन यहाँ पे अप्लाई होगा। फिलहाल यहाँ से कोई डॉक्यूमेंट नहीं मांगा गया है, क्यों नहीं मांगा गया थोड़ा इसके बारे में बात कर लेते हैं। इसके लिए एक काम करते हैं ना, कहीं और से एग्जाम्पल उठाने से अच्छा है इनका एप्लीकेशन से एग्जाम्पल उठा लेते हैं। सो दोस्तों हम इनकी एप्लीकेशन में आ चुके हैं। अगर यहाँ पे जाते हैं और यहाँ पे इन्होंने एक एग्जाम्पल दे रखा है कि अगर मान लीजिए कि आपको पचास हजार रुपए का लोन मिलता है और रेट ऑफ इंटरेस्ट, हालांकि देखो हर एप्लीकेशन मिनिमम ही लेकर यहाँ पे चलेगी ताकि कोई भी यूजर्स आए उसको ये ना लगे कि बहुत ज़्यादा है। इन्होंने मिनिमम में लिख रखा भैया एक सौ छियालीस परसेंट एनुअल का रेट ऑफ इंटरेस्ट लगेगा, एक सौ अस्सी दिन का आपको टाइम दिया जाएगा, छत्तीस हजार रुपये आप सिर्फ यहाँ पे इंटरेस्ट पे करोगे, ठीक है, छत्तीस हजार रुपये पचास हजार रुपये के लोन पे। इसके बाद जो आप देखें प्रोसेसिंग फीस है वो पाँच हज़ार रुपया है। प्रोसेसिंग फीस पर अगर जो जीएसटी लगेगी वो नौ सौ रुपया, तो पाँच हज़ार नौ सौ रुपया आपको ये भी पे करना पड़ेगा। इन्होंने क्या लिख रखा है ये कि मतलब हो सकता है कि आपके लोन के अमाउंट पे एक्सक्लूसिव है, हो सकता है शायद आप पे ना लगे, लेकिन ये सिर्फ कहने वाली बात है, दबा के आपके ऊपर लिया जाएगा, ठीक है। इसके जस्ट नीचे की तरफ आ जाएंगे, यहाँ पे क्लियरली मेंशन कर दिया कि अगर आप पचास हज़ार रुपये का लोन अप्लाई करते हो, पाँच हज़ार नौ सौ रुपये डेबिट करके एक चौवालीस हज़ार सौ रुपये आपके बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर दिया जाएगा। टोटल आप इनको पे करोगे छियासी हज़ार रुपया, ध्यान रखिएगा छियासी हज़ार रुपया तो आप पे कर रहे हो। इसके अलावा देखेंगे जो पाँच हज़ार नौ सौ रुपये आपके अकाउंट में नहीं आया वो भी आपको इसमें ही ऐड करना पड़ेगा। इस तरीके से देखेंगे कि अगर आप पचास हज़ार रुपये का लोन लेते हो, करीब करीब बयालीस हज़ार रुपये आप इनको वापस करोगे सिर्फ और सिर्फ छः महीने के अंदर में। जितने का लोन है उससे दुगना पैसा आपसे वसूल लेंगे। तो मुझे नहीं लगता यार ऐसी टुच्ची मुच्ची एप्लीकेशन के साथ आपको जाना चाहिए। मैं आपको रिकमेंड यही करूंगा कि मैंने बहुत सारी लोन के एप्लीकेशन वाली वीडियो बना दी है, उनको जाके चेकआउट करो जो ट्रस्टेड एप्लीकेशन है, जो R B I N B F C द्वारा अप्रूव्ड है, जिनमें रेट ऑफ इंटरेस्ट वगैरह सब कुछ ठीक है, रेटिंग ठीक है, डाउनलोड ठीक है, तो उसके बारे में सोचो यार, उसकी जगह पे जाओ यार। इन इन एप्लीकेशन से क्या ही कर लोगे आप, लोन भी ले लोगे, एक का दुगना भरना पड़ जाएगा, हरासमेंट अलग से हो जाओगे। मैं तो वीडियो सिर्फ इसलिए बना देता हूँ, एक तो मेरा कंटेंट मिल गया, दूसरा मेरा काम ये बन गया कि कम से कम आपको सही जानकारी मिल गई, नहीं तो कोई ना कोई इसमें जाकर फंस जाएगा, बाद में आकर कमेंट करेगा कि अमर भाई आपने इसे वीडियो नहीं बनाया था, बताया नहीं था, हमें पता नहीं था, हमने यहाँ से लोन ले लिया, ऐसा हो गया वैसा हो गया। चलो ठीक है, मैंने अपनी तरफ से जानकारी शेयर की, मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, सिर्फ इसलिए कि मैंने जो एक्चुअल जानकारी थी आपको शेयर करी। वीडियो को लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना, किस टॉपिक वीडियो चाहिए प्लीज़ कमेंट कर जरूर बताइए। चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।